हाई दोस्तों आज बात करने वाला हूँ यह Under Construction Property है जिसके मैं इस विढियो में बात करने वाला हूँ आज हम जानेंगे इस अंदरकुस्टन प्रोपटी में किस टाइप की प्रोपटी है, कहां लोकेटिड है, कितने माले का टावर है, क्या-क्या बिल्डर इसमें एमेनिटीज दे रहे हैं, आज पास में कनेक्टिविटी, फैसिलिटीज, वो सारा कुछ में बात करूँगा इस साथी साथ में बताते चलूँगा बिल्डर का और पिछला बैक रिकॉर्ड क्या है, किस तरह का इन्होंने कनसक्शन किया है, कहां-कहां पे इन्होंने काम किया है, आज इसी के बारे में इस प्रोजेक्ट में बताऊंगा दोस्तों, मैं विकास बरनवाल, चानल पार्टनर बिल्डर और प्रोपर्टी डिलर, मुंबई से स्वागत करता हूँ, एक बार फिर से हमारे इस यूटूब चानल प्रोपर्टी प्लाजा विकास बरनवाल में, आए जानते हैं इस प्रोजेक्ट के बारे में क्या डिटेल है यहां का, मैं एंटरंस अभी इसका बना नहीं ह हुआ नहीं है, इसलिए मैं आपको मैंने इंटरंस नहीं दिखा पा रहा हूँ, एंटरंस लॉबी आप देख सकते हैं, गोल्डन प्लेट में, बहुत बढ़िया इटालियन मार्बल और ग्रिनाइट के कॉंबिनेशन से इन्होंने बनाया है, काफे बढ़िया इसका लुक मार्वल्स के बीच में उनने प्लेट्स का यूज किया है, जो गोल्डन प्लेट्स है, इसका स्टेर केस है, यह इसका वन बीच की प्रापरटी है, इसमें आपको एलेडी बल्ब, फैन, फॉल्स लिंग, यह बिल्डर खुद करके देंगे आपको, इसके लिए कुछ अलग से आपको पे करने की ज़रूत नहीं है, इसमें आपको लगा के देंगे, इसमें एक दो से तीन फूट की बालकनी भी दिया है, विल्डर ने, सारे में, बेटरूम, किचन, हॉल, सब में, इन्होंने दो से तीन फूट की बालकनी दिया है, बना के, लिविंग डाइनिंग से एंटर करते ही, आपको लेटरें साइड पे कॉमन बाथरूम मिल जाता है, यहां पे बाथरूम और टॉलेट यह दोनों को सेपरेट सेपरेट किया हुआ है, बिकॉज मास्टर बेडरूम इसमें नहीं है, यह इसका किचन है, मोडल किचन यह आपको बना के ही देने वाले हैं, किचन में भी बाहर एक्स्ट्रा बालकनी स्पेस दिया हुआ है, जहां आप ड्राइ एरिया यूज कर सकते हैं, यह द्राइ एरिया यानि वोर्सिंग मेशन दख सकते हैं, कपड़े दोने और सुखाने का इंदजाम कर सकते हैं, बाहर निकलते ही सामने जाते ही देखें तो आपको ट्वालेट एरिया मिल जाता है, यह इसका कॉमन ट्वालेट है, प्राइज काफी इसका बड़िया दिया हुआ है, कंपेर टू अधर प्रोजेक्ट देखें तो बहुत बड़िया प्राइज उन्होंने अनॉंस्मेंट किया है, यह इसका बेडरूम है, बेडरूम में भी फॉल्सलिंग, LED बल्व्स, फैन उन्होंने लगा के दिया है, बेलकनी इसका दो से तीन फुट की बेलकनी है, इसकी, आप देखें इसमें मास्टर बेडरूम आगे यह वर्डरूम का स्पेस है जो वर्डरूम इहां पर आपको इंसाइट वाल के अंदर ही बन जाता है, पूरा बेडरूम आपका फ्री हो जाता है, और थोड़ा सा आप इसमें 25-5000 रुपे खर्चा करके, मास्टर बेडरूम भी बना सकते हैं, क्योंकि वैसा कर सकते हैं, आप थोड़ा सा इसमें वर्क करें तो, अगर मास्टर बेडरूम की रिक्वार्मेंट हो तो, आगे मैं आपको बाहर से दिखाता हूँ, इसका अरिया कैसा है, अभी इसके बाद हम डिरेक्टली 2BHK देखेंगे, इसके 2BHK की प्रापटी है, इसका लिविंग डाइनिंग एरिया है, इसमें भी एजटीज, फॉल्सलिंग, लाइट, बगर सब लगा के दे रहे हैं ये, और यहां से भी आपको एजटीज, पूरे क्रिक का वियू मिलता है आपको, प्रॉपर विंडो के साइट से दिखा रहा हूँ है, कैसा इसका लिविंग डाइनिंग के एरिया है, अब लिविंग डाइनिंग से आगे जाते ही, हम देखते हैं कि जैसे ही थोड़ा एंटर करते ही, फर्स्ट राइशन साइट पे आपको कॉमन वाश रूम मिल जाता है, जिसमें ट्वालेट और बातरूम दोनों कंबाइन किया हुआ है, वाश बेशन भी अंदर ही इन्होंने लगाया है, फिट किया है, और इसके जस्ट अपोजिट साइड में कॉमन बेड्रूम दिया हुआ है, इसमें एक बालकनी भी दिया हुआ है, डाई से तीन फूट का, यहां से पूरा क्रिक व्यू, फोरेस्ट व्यू आपको मिलता है, ओपन व्यू मिलता है, यहां पे कोई आगे ब्लोकेज नहीं है, बिकॉज यह अल्मॉस्ट एंड है, बिल्कुल रहने के लिए बहुत ही पीसफूल एरिया है यह, उसके बाद थोड़ा आगे जाते ही राइट हैं साइड पर आपको किचन मिल जाता है, लेफ्ट हैं साइड पर आपको मास्टर बेडरूम मिल जाता है, यह राइट हैं साइड पर किचन है, किचन भी मॉडूलर किचन बना के आपको देंगे यह एज़टीज, और इसमें भी ड्राइब अलकनी अलग से दिया हुआ है, सर्विज फ्लैट फॉर्म भी आपको अलग से दिया हुआ है, फ्रिज पर आपको पहले ही लेफ्ट हैं इसमें ड्राइब अलकनी वस्विंग मसें रखने के लिए कपरे सुखाने के लिए प्रॉपरली दिया हुआ है यहां पे आपको इस गन्पती बगएर मंदिर बगएर रख सकते हैं जो प्रॉपर स्पेस बचा है उसके बाद यह सका मास्टर बेड्रूम है मास्टर बेड्रू बसको जो च ज Ne, इसका वाश्रूम है मास्टर बेडरुम का, यह भी दोनौ सीर इरिए ले-थैरिया दोनौ मिक्स किया हुआ है ड्जै किया है, इसमें आले कि वाशम्जिक्ष दिया हे विबर कॉंबिनेशन टाइल्स का बहुत खुबसूरत है इनका और हर एक प्रोजेक्ट में रहता है अब कहीं भी इनका प्रॉपटी खरीदने जाएं हर एक जिगे कॉंबिनेशन आपको बहुत बढ़िया मिले गए यह इसकी दो से तीन फुट की वैलकनी है यह मैं आपको फर्स फ्लोर पे दिखा रहा हूँ हूं जब आप हाईर फ्लोर पे जाते हैं तो बहुत बढ़िया व्यू मिलता है यहां से आप देखें तो इसका एल सेप की वैलकनी है व्यू इसकी बहुत खुबसूरत है रहने के लिए देखें तो बहुत ही पीसफूल एरिया है सुबह सुबह का संड़ाइज, संसेट, एयर, वेंटिलेशन सब प्रॉपली आपको मिलेगा यहां से यह सब बताने के बाद, प्रोजेक्ट दिखाने के बाद मैं आपको प्रो से देते हैं, पैसेज भी प्रॉपर स्पेशियस है, लिफ्ट अभी इसका स्टार्ट नहीं हुआ है, इसके लिए मैं आपको लिफ्ट दिखा नहीं पा रहा हूं, इसका स्टेरकेस दूसरा है, दो स्टेरकेस कंपल्सरी हो गया है हर एक प्रोजेक्ट में, वरना उसको ओसी नहीं मिलता है, अब प्रोजेक्ट की डिटेल की बात करूं दोस्तों, यह अंडर कंसक्शन प्रोजेक्ट है, जो आप देख चुके हैं, एंजी डेवलपर यह बिल्डर है, जिनका नाम है, और लोकेशन में अलड़ी बता चुका हूं, यह सिबसेनल लेन, नियर MBMC और कनकिया रोड, मिरा रोड इस्ट में आता है यह, इसका पिन कोड 401107 लगता है, प्रोजेक्ट की डिटेल की बात करूं, टंथ स्टोरी टावर है, यह दस माले की बिल्डिंग है, हर एक फ्लोर पे चार फ्लैट, दो हाई स्पीड लिफ्ट और दो स्टेर केस है, इसमें पहले माले से इसका रेसिडेंशल फ्लैट बनाया है, इन्होंने ग्राउंड फ्लोर पे कुछ कमर्सियल सौप रखा है, और बैक साइट पार्किंग है इसका, रेरा में जो इसका रेजिस्टर नंबर है, रेरा का नंबर इसका अगर आप जानना चाहते हैं कि रेरा के वेब यह महारेरा नंबर के थ्रू आप जान सकते हैं इस प्रोजेक्ट का डेटेल, सब कुछ सारा डेटेल महारेरा के वेबसाइट पे अपडेटेट रहता है, रेरा का पोजिशन डेट 2024 है, बट बिल्डर आपको दिसमबर 2022 में ही पोजिशन देने की बात कर रहे हैं, महिना दो महिना आगे पिछे हो सकता है, बट यह उन टाइम आपको दे देंगे, हिंदू लुकाल्टी हैं, फिर भी आप हमें फोन करें तो हम पूरी तरह आपको बता पाएंगे, सारे बैंकों से अप्रूब्ड है यह जिस भी बैंक से लोन लेना चाहें, हर बैंक से लोन हो जाएग हर एक डवलपर के साथ, मैं इंवेंटरी की बात करता हूँ दूस्तों, इसमें 1BHK और 2BHK, दो टाइप का फ्लाइट है, जिसमें 1BHK का मैं प्राइज की बात करूँ, 416 स्कूरपूट इसका कारपेट एरिया है, इसका एग्रिमेंट वैल्यू उसका सेवेंटी नाग, और 2BHK, इसमें कारपेट एरिया जिसका 580, यानि लगबग 600 स्कूरपूट इसका कारपेट एरिया है, और एग्रिमेंट वैल्यू उसका 79 लाग, और इंक्लूजिव वैल्यू 88 लाग रुपीज एप्रोक्स है, एमेनिटी इसकी बात करूँ, डेकोरेटिव इंटरन्स अंदर राहूल इंटरनेशनल स्कूल, जेडी हाई स्कूल, आरबी के स्कूल, कनक्या पुली स्टेशन, जीमस स्कूल एंट कॉलेज, लर तिवारी, कॉलेज, HDFC बैंक, बैंक अप बड़ोदा, जनरल स्टोर, वेजटेबल मार्केट, सुपर मार्केट, GCC क्लब, सवन स्टा क्लब, गैलेक्सी होस्पिटल, माक आलेशोर मंदीर, बर्दमान फेंटासी, सेवन वंडर्स, ये सब 2-5 मिनिट के अंदर के कनेक्टिविटी है, 10-30 मिनिट के अंदर, 10-30 मिनिट के अंदर आप मीरा रोर स्टेशन, भाहिंदर स्टेशन, काशी मीरा, घोडबंदर रोड, तसाज मॉल, ठाकूर मॉल, एंड मल्टिपलर थीटर, बिग बजार, दईसर चेकना का, आउटलेट जो बड़े-बड़े ब्रांड के हैं, जैसे, एडिदास, पेंटलून, स्कैचर, नाइकी, रिबॉक, ये भी यहां से आप हाइवे पे अरली 10-15 मिनिट के अंदर ही कर जाते हैं, 45-1 आवर के अंदर, यानि 45 मिनिट से एक घंटे के अंदर, आप कुराई बीच, ग्लोबल विपास्चना पगोडा, एसल वर्ल्ड, वाटर किंग्डम, बैलंकनी बीच, पाली बीच रिसॉर्ट, इंटरनेशनल एरपोर्ट, डॉमेस्टिक एरपोर्ट, मलाट माइन स्पेस, आईटी पार्क, एक से दो घंटे के अंदर, जो मुंबई की फैमस मसहूर थीजे हैं, जो बाहर के लोग भी टूरिस्ट वाले भी घूमने के लिए आते हैं, वो मिरावड के लोकेशन से जहां पर ये प्रोजेक्ट बन रहा है, यहां से हाडली, आप दो घं कासिमम दो घंटे के अंदर आप रीच का जाते हैं, जुसमें से पवाई, बर्सोबा बीच, जुहू बीच अंधेरी, सिद्धिवनायक मंदीर, महालक्ष्मी मंदीर, मुंबा दिभी मंदीर, हाजी अली दर्गा, बैंडा कुल्ला कॉम्प्लेक्स, यानि BKC, माउंट मेरी चर्च, लामिंटन मार्केट, वरली सीलिंग, प्रॉफट मार्केट, मरीन लाइन्स, गिरगाओं चोपाठी, तारापुरवाला एक्वारियम, कॉलावा, गेटवो फिंडिया, अलिफेंटा कैब, यह सब मॉंबाई की बहुत फैमस चीजे हैं, जो मैंने बताया, आज का मै investment tips की बात करूं दोस्तों, तो है बहुत सरल, लेकिन बहुत लोग इसको follow नहीं करते, दोस्तों मैंने देखा है कि जब भी आप कोई भी resale की deal करें, या फिर new project में builder से deal करें, तो दोस्ती जारी में कभी भी कोई भी payment ना दें, और कोई भी आप transaction करते हैं, वो चाहे छोटे स चोटा transaction हो या बड़े से बड़ा transaction हो, चोटा transaction भी दोस्तों, property field में, लाग, दो लाग, पांच लाग के नीचे चोटा transaction होता नहीं है, तो कभी भी trust पे ना जाएं, आप legal paperwork जरूर करें दोस्तों, मेरा हाली में दो तीन experience बहुत bad experiences रहा है, उन्होंने दोस्ती यारी में, रि एक दूसरे के relation में होते हुए भी वो घूम गया, और उनका पैसा अभी तक stuck हुआ पड़ा है, आगे वो property ले भी नहीं पा रहे हैं, दोस्तों, कभी भी आप property में जो खरीद विक्री करते समये, जब भी transaction करें, तो at least अगर आप लाखों में transaction करें, तो 500 रुपे का stamp paper है, 500 के stamp paper पर जरूर आप उसका लिखा पड़ी कर लें, at least सब कुछ बना लें, proper terms and conditions उसमें डाल लें, अगर आप दे रहे हैं, कितने दिनों में deal close होना चाहिए, कितना क्या terms में होना चाहिए, अगर कुछ buyer या seller side से issue होता है, तो वो कितने दिनों तक consider किया जाएगा, नहीं तो उसके उपर interest charge होगा, ऐसे सारे terms आप उसमें डाल लें दोस्तों, terms डालने के बाद क्या होता है, कि आप पूरी के पूरी तरह से safe हो जाते हैं, because property field में कोई 25-50 रुपया या 100-200-500 रुपय की game नहीं होता, सिधा यहां लाकों कड़ोरों और अर्वों में game होता है, दोस्तों मेरा कई experience ऐसा bad experience रहा है, तो मैं अपने viewers को यह aware करना चाह रहा हूँ कि कोई भी आप transaction करे, तो transaction करने से पहले आप जरूर acknowledgement करवा लें, चाहे वो 100 रुपय का stamp paper हो, 500 रुपय का stamp paper हो, अगर आप builder से deal करते हैं, तो builder के account में जैसे transaction होता है, आप उसका receipt ले लें, receipt लेने से आ आपने इतना payment उसको दिया है, resell की deal है, तो अब stamp paper पे लिखवा लें, या फिर कुछ न कुछ, MOU sign, Memorization of Understanding paper जो होता है, MOU वो sign करवा लें, ताकि आपका पैसा पूरा का पूरा safe हो जाए दोस्तों, और भी मैं इस payment के बारे में registration और position के बारे में detail बात करूंगा, फिलहाल तो आप यह याद रखें कि कोई भी transaction करें तो उसका acknowledgement जरूर लें दोस्तों, कोई भी new launching property या फिर under construction property, under construction project में property खरीदने से पहले, कुछ important information है, वो आपको समझना जरूरी है, जो आप समझने पहले, आप ज़्यादा से ज़्यादा कितना खरीज सकते हैं, एक flat, दो flat, जोड 200 flat हम लोग बेजते हैं, एक एक project में, जिसके कारण, आप छोटे broker, छोटे CPs के साथ काम करें, तो उसकी बात नहीं बता सकता, लेकिन हमें जो discount मिलता है, हमें जो offer मिलता है, वो आप compare करें, तो बहुत rare CPs को मिलता है, आप हमारे तरूप phone करें, हमारे तरूप book करें, आपक पास direct चले जाते हैं, और हमारा price आपको मिलता है, और उसके बाद आप हमें phone करते हैं, कि आपका price इतना है, builder हमें इतने में provide कर रहे हैं, हम क्या कर सकते हैं, दोस्तों मैंने कई बारे सा face किया है, कि customer जब direct builder के पास developer के office में जाकर चले जाते हैं, तो वहां उनके CRM software में discount नहीं कर सकते हैं, because builder का ये कहना रहता है, कि ये हमारे direct customer है, आप इनके लिए काम ना करें, बरना आपके जो fees होंगे, वो भी हम provide नहीं करेंगे दोस्तों, तो आपको एक बात बता दें, कभी भी आप builder के पास जाएं, तो आप जिस CP से connected हैं, उस CP को साथ में लेके जाएं, तो ही उसका extra benefit मिलेगा, अगर आपको पास कोई channel partner यानी CP या dealer नहीं है, तो आप हमें phone करें, हम आपको पूरी help करेंगे, उस property को purchase करवाने में, जिसको भी इसने channel पे promote कर रहे हैं दोस्तों, तो आप कभी भी जाएं builder से property purchase करने के लिए, तो channel partner या फिर property dealer को साथ में लेके ज और दूसरा, resell की property के लिए या builder के लिए ये property dealer काम करती है, दोनों team हमने divide कर रखा है, तो आप अगर CP के साथ जाना चाहते हैं, तो भी हमें phone करें, अगर dealer के साथ जाना चाहते हैं, आप हमें phone करें, हम दोनों level पे आपकी help करेंगे, वहां का सही price, सही discount, सही offer में property दिलाने का दोस्तों, यह property का मामला है, दोस्तों, यहाँ पे 500,000, 2000,000 का खेल नहीं है, यहाँ पे सिधा सिधा थोड़ा सा अगर आपको जानकारी ना हो, तो 5,500,000,000,000,000,000,000,000,000 रुपया एक जटके में चला जाता है, जो आपकी काफी मेहनत किया और काफी लगन की कमाई होती है जो लॉस हो जाती है, तो बिल्डर को तो कुछ नहीं फरक पड़ता है, आपके 10-20,000,000,000,000,000,000,000,000,000 फ्लैट बेचना है, आपको तो 100 फ्लैट में नहीं लेना है, आपको तो 1 या 2 फ्लैट लेना है दोस्तों, तो आप जरूर किसना किसी को लेके जाएं, ताकि आपको information अब दोस्तों बता दूं हमारी services यह services में customers के लिए क्या beneficial होता है new launching, new booking, resale और bank auction की property में deal करते हैं दोस्तों auction की property जो होती है हमेशा 30-40% discount पे होती है और साथे साथ जो builder की launching property होती है लांचिंग पे तो builder का अच्छा खासा discount होता है कभी कभी time duty registration discount होता है कभी PLC discount होता है तो कभी florize discount होता है ऐसे जो discount property होती है फाइदे वाली property होती है जिस तरह आप ये हमारा video देख रहे हैं ऐसे हजारों लाखों लोग हमारे रोज ये वीडियो देखते हैं उनको भी अगर urgent में कभी कुछ property sale करना होता है तो वो हमारे channel के थूरू sale कर डालते हैं ऐसे 10-20-20-20 लाख रुपय benefit में भी urgent sale की property आती है जो हमारे channel पे मैं हमेशा upload करता रहता हूँ उसके photos और videos काफे सारे लोगों को मैंने benefit करवाया है दोस्तों 10-20-20-30 लाख रुपय कम म परणवाल पर डालता रहता हूँ आपसे request है आप हमारे channel को subscribe कर ले बेल आइकन प्रेस कर ले जब भी मैं ऐसे फाइदे वाली benefit वाली property डालूं तो सबसे पहले उसका notification आपको मिल पाए और आप उसका जल्द से जल्द benefit ले सकें दोस्तों अगर आप YouTube पे ज्यादा friendly नहीं है तो आप हमारा WhatsApp नमबर है 8070807099 दूसरा हमारा नमबर है 9619871855 यह दोनों नमबर हमारा WhatsApp पे है आप आपके WhatsApp नमबर से आपका नाम, requirement, location, budget यह सब लिख के भी दें जब भी हमारे पास ऐसी कोई property आती है new launching property, bank auction property या फिर resale में कोई urgent sale की property आती है हम सबसे पहले आपको WhatsApp broadcast पे आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही मिलूंगा मैं next वीडियो में फिर से आओंगा नए property का information लेके कुछ अर्जन से लिए फायदे वाली property लेके हमारे इस चैनल को इतना सारा प्यार, इतना सारा सहयोग, इतना सारा support करने के लिए दोस्तों बहुत-बहुत सुक्रिया मिलता हूँ next वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों कर दोस्तों बहुत बहुता हुआ है झाल झाल